दवाई देने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो और यहाँ पे भी आप देख सकते हो, इधर जो हमारे काले काले मक्खी लगे थे यहाँ पर भी वो सारे ख़त्म हो चुके हैं। तो दवाई हमारा अच्छे से काम कर रहा है। और एक बात कि आप ध्यान देना कि दवाई थोड़ा सा ही इस्तेमाल करना है, ज़्यादा करेंगे तो पत्ता आपका जल सकता है, जिससे कि आपका पौधा भी ख़राब हो जाएगा। इसका ध्यान ज़रूर रखें। हेलो गाइस, तो आज हम एक गुलदाउदी के मेन प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो, इधर एक एक तरह का मक्खी है जो कि फूलों पे चिपक गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से पौधों के ऊपर भी वो चिपक जाते हैं। यहाँ पर जो आप जो मक्खी देख रहे हो, ये जो मक्खी चिपकने के साथ ये जो पौधा का रस है वो खा जाते हैं, जिसके वजह से हमारा जो पौधे का ग्रोथ है वो हो नहीं पाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो मक्खी है वो एनुअल क्रॉप जो होता है इसके ऊपर ज़्यादातर देखे जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो लॉन्ग बीम्स है इसके ऊपर वो जो मक्खी है वो कितने सारे चिपके हुए हैं, जिसके वजह से हमारा जो गुलदाउदी का पौधा है उसका जो ग्रोथ है वो ठीक से हो नहीं पाता और जो हमारा जो फूलों का क्वालिटी है वो भी कम हो जाता है, जिससे हमको अच्छा फूल और अच्छा पौधा मिल नहीं पाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने मार्केट से एक दवाई खरीद के लाया था। ये मेरे को लगभग, ये जो दवाई है लगभग एक सौ पचास रुपये का है, लेकिन मेरे को एक सौ चालीस रुपये का पड़ा था। जो पहले दवाई इस्तेमाल कर रहा था वो ये वाला था, ये लगभग मेरे को अस्सी रुपये पड़ा था। तो ये ये जो दवाई है बहुत अच्छा काम कर रहा था, लेकिन मैंने जब दवाई वाले से बोला कि मेरे को ये वाला दवाई चाहिए, लेकिन उसने बोला ये वाला नहीं है, तुम ये वाला ले जाओ। तो उसने बोला कि अगर कंपोजिशन सही है तो ये वाला दवाई भी काम करेगा। तो यहाँ पे आप तो यहाँ पे आप देख सकते हो इधर जो कंपोजिशन है चालीस परसेंट इधर भी है और इधर फोर परसेंट इसी है, इधर भी है। तो ये वाला दवाई भी हमारा काम करेगा। तो इसी को आज हम हमारे गुलदाउदी के पौधे के ऊपर हम आज स्प्रे करेंगे, जिससे कि हमारा जो मक्खी का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो मैंने एक लीटर पानी एक बोतल में भर लिया हूँ, उसमें हम ये वाला दवाई मिलाएंगे। हम एक लीटर पानी में लगभग एक एम एल से दो एम एल दवाई डालेंगे। तो हमको थोड़ा ही दवाई डालना है।
तो इतना दवाई काफ़ी हो जाएगा। इसको हम इस तरह से बंद कर देते हैं और इसको छांव में रख लेंगे। अभी हमारा जो दवाई रेडी हो चुका है, इसको अभी हम स्प्रे कर लेते हैं। इस तरह से सारे पौधों में अच्छे से स्प्रे कर लेंगे। मैं पहले सारे पौधों में स्प्रे कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे जो पौधे थे, सारे के सारे पौधे के ऊपर हमने अच्छे से स्प्रे कर लिया है। इसी तरह आप हफ्ते में दो बार स्प्रे करेंगे तो आपका जो मक्खी का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा इस तरह से। तो आगे की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये था आज का एक छोटा सा अपडेट गुलदाउदी पौधे के बारे में। तो आगे की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और video अच्छा लगा तो लाइक करना। मिलते हैं अगले video में।